तो क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के पड़ोसी देशों में किसका जनसंख्या घनत्व भारत से अधिक है बताइए। किसका जनसंख्या घनत्व इनमें से भारत से अधिक होगा? तो ये छोटू सा है बांग्लादेश, इसी का अधिक है सबसे ज़्यादा। तो भारत के पड़ोसी देशों में केवल बांग्लादेश का जो जनघनत्व है वो भारत से अधिक है। बांग्लादेश का जो जनसंख्या घनत्व है एक हज़ार एक सौ छः है और दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का जो जनसंख्या घनत्व था वो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। जनघनत्व होता क्या है? पॉपुलेशन ऑफ डेंसिटी। उदाहरण के तौर पर ये ग्राउंड फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर पर मान लीजिए तीन घर हैं, तीन घर हैं, इन तीन तीन घरों में यहाँ दो रहते हैं लोग, यहाँ तीन लोग रहते हैं, यहाँ चार लोग रहते हैं। ये ऊपर सेकंड फ्लोर है, यहाँ पे भी तीन घर हैं। तो पहले घर में छः लोग रहते हैं, दूसरे में भी छः लोग रहते हैं, तीसरे में नौ लोग रहते हैं। तो जो क्षेत्रफल है नीचे और ऊपर दोनों के बराबर है कमरे की जो क्षेत्रफल है, लेकिन ऊपर लोग ज़्यादा हैं तो जनसंख्या घनत्व ऊपर का ज़्यादा हो गया, नीचे का कम हो गया। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में सर्वाधिक ऊंचा ज्वार भाटा कहाँ पर आता है बताइए। तो इनमें से खंबात की खाड़ी, फंडी की खाड़ी और एमंडसन की खाड़ी या फिर अलास्का की खाड़ी। तो फंडी की खाड़ी में आता है, कहाँ पर पाई जाती है फंडी की खाड़ी? कनाडा में। तो विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार भाटा कनाडा के कनाडा के नोवा स्कोशिया में स्थित फंडी की खाड़ी में आता है। ज्वारी उभार की ऊंचाई पंद्रह से सोलह मीटर के बीच होती है, क्योंकि वहाँ पर दो उच्च ज्वार और दो निम्न ज्वार प्रतिदिन आते हैं, प्रतिदिन आते हैं मतलब चौबीस घंटे के भीतर, और एक ज्वार छः घंटे के भीतर जरूर आ जाता है। वायु एवं वायुमंडलीय दाब में परिवर्तन के कारण महासागरीय जल में उत्पन्न होने वाली गति को क्या कहते हैं बताइए। तो इसको कहते हैं सर्ग, मतलब महोर्मी कहते हैं इसको, क्या कहते हैं? महोर्मी। देखिए जलवायु संबंधी प्रभावों मतलब वायु एवं वायुमंडलीय दाबों में परिवर्तन के कारण समुद्रीय जल की गति को महोर्मी सर्ग कहा जाता है। चंद्रमा एवं सूर्य के आकर्षण के कारण दिन में एक बार या दो बार समुद्र तल का नियतकालिक उठने या गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं और महोर्मी ज्वार भाटा की तरह नियमित नहीं होता। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सी धाराएं जो हैं वो गर्म जल धाराएं, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। गर्म जल धाराएं वार्म करंट कौन कौन सी बताइए इसमें, पहले बहुत बार बताया है जब यूपीएससी प्रीलिम्स 2019 की टेस्ट सीरीज चल रही थी। तो गल्फ स्ट्रीम, कनेरी, बेगुएला और फॉकलैंड। तो बेगुएला कोल्ड करंट है, बेगुएला कोल्ड करंट है, कनेरी भी कोल्ड करंट है और गल्फ स्ट्रीम वार्म करंट है, फॉकलैंड भी कोल्ड ही करंट है। तो गर्म छाटनी है, केवल एक गर्म है यहाँ पर गल्फ स्ट्रीम। तो ऊपर दिए गए विकल्पों में केवल गल्फ स्ट्रीम जो जलधारा है वो गर्म है, जबकि Canary cold current, Benguela cold current और फॉकलैंड कोल्ड करंट है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है नीचे दिए गए कूट की सहायता से। सूची वन में जलधाराएं, सूची दो में है महासागर। गल्फ स्ट्रीम, हम्बोल्ट या पेरू जलधारा ही बोलते हैं इसको, फॉकलैंड और दक्षिणी विषुवतीय धारा। अब बताइए यहाँ पूछा है कौन से महासागर से संबंध है, किस महासागर के हैं। तो गल्फ स्ट्रीम तो वार्म करंट है, तो कहाँ की हो गई है गल्फ स्ट्रीम? ये उत्तरी अटलांटिक महासागर की हो गई। और हम्बोल्ट या पेरू पैसिफिक ओशन की है, प्रशांत महासागर की है। फॉकलैंड जो है वो दक्षिणी अटलांटिक महासागर की है, कोल्ड करंट है, और दक्षिण विषुवतीय धारा हिंद महासागर की है। तो ए का थ्री हो जाएगा और बी का हो जाएगा टू, ए का थ्री हो जाएगा, बी का हो जाएगा टू, तो एक से ही कट जाएगा ये तो पूरा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा।
तो हम्बोल्ट या पेरू ठंडी जलधारा है, कहाँ की है? प्रशांत महासागर की है। गल्फ स्ट्रीम में गर्म जलधारा है, उत्तरी अटलांटिक महासागर की है। फॉकलैंड भी ठंडी है, कहाँ की है? दक्षिण अटलांटिक महासागर की है। और दक्षिणी विषुवतीय जलधारा एक गर्म जलधारा है, कहाँ की है? हिंद महासागर की। इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कृष्णदेव राय के शासनकाल में। तो विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर कृष्णदेव राय के शासनकाल में निर्मित हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, कौन सा था? अमृतसर अधिवेशन 1919। तो बाल गंगाधर तिलक ने अंतिम रूप से भारतीय कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन जो उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था उसमें भाग लिया। इन्होंने मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों के तहत होने वाले विधायिका के चुनावों में बहिष्कार करने की महात्मा गांधी की नीति का विरोध किया था। तिलक ने उत्तरदायी सहयोग, तिलक ने उत्तरदायी सहयोग की नीति को अपनाने की सलाह दी थी, Responsive cooperation. Question number eight है, भारत सरकार ने व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम किस वर्ष से प्रारंभ किया था? तो ये 1950 से नहीं, उन्नीस सौ बावन से किया था ये। तो परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक ही व्यक्ति के स्वास्थ्य एवं कल्याण को सुधारा जा सकता है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने व्यापक रूप से परिवार नियोजन कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ किया। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में जनगणना सर्वप्रथम किस वर्ष हुई थी? तो 1872 में हुई थी सबसे पहले अठारह सौ बहत्तर में। देखिए, एक निश्चित समय अंतराल में जनसंख्या की आधिकारिक गणना क्या कहलाती है? जनगणना कहलाती है। भारत में सबसे पहले अठारह सौ बहत्तर में जनगणना की गई थी। हालांकि अठारह सौ इक्यासी में पहली बार संपूर्ण जनगणना हुई। उसी समय से प्रत्येक दस वर्ष पर जनगणना होती आ रही है। तो सबसे पहले जनगणना अठारह सौ बहत्तर में, उसके बाद अठारह सौ इक्यासी में संपूर्ण जनगणना। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लिंग अनुपात को सही तरीके से परिभाषित करता है? तो देखिए, लिंग अनुपात का मतलब पता ही होगा, प्रति एक हज़ार पुरुषों पर होती है महिलाओं की संख्या कितनी है? तो प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को लिंग अनुपात कहा जाता है। यह किसी समय में समाज के पुरुषों एवं महिलाओं के बीच समानता की सीमा मापने का एक महत्वपूर्ण सामाजिक सूचक है। सबसे ज़्यादा जो लिंग अनुपात है भारत में केरल का है। तारों का टिमटिमाना 2011 की जनगणना के अनुसार तारों का टिमटिमाना प्रकाश की किस घटना के कारण होता है? तो तारे टिमटिमाते नहीं हैं, लेकिन हमको लगता है कि तारे टिमटिमा रहे हैं, मतलब इल्यूजन है, दृष्टि भ्रम है ये। तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है ऐसा। तो देखिए, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने के पश्चात पृथ्वी के पृष्ठ पर पहुंच, पहुंचने तक तारे का प्रकाश निरंतर अपवर्तित हो जाता है और वायुमंडलीय अपवर्तन उसी माध्यम में होता है जिसका क्रमिक परावर्ती अपवर्तनांक हो, क्योंकि वायुमंडल तारे के प्रकाश को अभिलंब की ओर झुका देता है। अतः तारे की आभासी स्थिति उसकी वास्तविक स्थिति से कुछ भिन्न प्रतीत होती है। क्षितिज के निकट देखने पर कोई तारा अपनी वास्तविक स्थिति से कुछ ऊंचाई पर प्रतीत होता है। तारे की यह आभासी स्थिति भी स्थायी न होकर धीरे धीरे बदलती रहती है, क्योंकि पृथ्वी के वायुमंडल की भौतिक अवस्था स्थायी नहीं है। तो तीव्र गति से पढ़ा है, अगर कुछ शब्द छूटा हो तो फिर से इसको पढ़ लेना। तो तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन टिमटिमाते नहीं हैं, दृष्टि भ्रम है, इल्यूजन है, अपवर्तन के, के कारण होता है प्रकाश के। क्वेश्चन नंबर बारह है, वास्तविक सूर्यास्त तथा आभासी सूर्यास्त के बीच लगभग कितने समय का अंतर होता है? बताइए। वास्तविक सूर्यास्त तथा आभासी सूर्यास्त के बीच कितने समय का लगभग अंतर होता है? तीस मिनट, पंद्रह मिनट, दो मिनट या फिर साठ मिनट? आधा घंटा या एक घंटा या पंद्रह मिनट या दो मिनट बताइए।
तो इसका आंसर हो जाएगा दो मिनट, मतलब दो मिनट का अंतर हो जाता है सूर्यास्त तथा आभासी सूर्यास्त के बीच। तो वायुमंडल, वायुमंडलीय अपवर्तन, अपवर्तन के कारण वास्तविक सूर्यास्त तथा आभासी सूर्यास्त के बीच समय का अंतर दो मिनट है। वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से लगभग दो मिनट पूर्व दिखाई देने लगता है। वास्तविक सूर्योदय से हमारा अर्थ है सूर्य द्वारा वास्तव में क्षितिज को पार करना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, राष्ट्रपति को उसके पद से महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा किस अनुच्छेद के तहत हटाया जा सकता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकसठ में ऐसा प्रावधान है। तो राष्ट्रपति को उनके पद से महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा अनुच्छेद इकसठ के तहत हटाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, अश्वघोष निम्न में से किस पुस्तक के रचयिता हैं? तो बताइए किसके हैं? बुद्ध चरित के। तो अश्वघोष बुद्ध चरित के रचयिता हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, खतरे का सिग्नल लाल रंग का बनाया जाता है, क्यों? कारण क्या है इसका? क्योंकि लाल रंग का जो प्रकीर्णन होता है वो सबसे कम होता है। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो कथन और कारण दोनों सही हैं और सही व्याख्या भी इसकी करता है। देखिए खतरे के जो सिग्नल है वो लाल रंग के बनाए जाते हैं क्योंकि दूर से ही लाल रंग आराम से प्रतीत दिखाई देता है और उसका जो प्रकीर्णन होता है मतलब जो फैलाव होता है वो बहुत कम होता है, सबसे कम होता है, और जो उसकी वेवलेंथ होती है वो बहुत दूर तक होती है, सबसे अधिक। तो खतरे के सिग्नल लाल रंग के बनाए जाने का मुख्य कारण यह है कि लाल रंग सबसे कम प्रकीर्णित होता है तथा दूर से सर्वाधिक स्पष्ट दिखाई देता है। वायु कणों से कम विकिरणित होने वाला लाल रंग व्यक्ति तक अधिक मात्रा में पहुंचता और दिखाई पड़ता है तथा उद्देश्य की पूर्ति करता है। लाल रंग कोहरे धुएं में भी सबसे कम फैलता है, प्रकीर्णित होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटनाएँ या परिघटनाएँ प्रकाश के प्रकीर्णन मतलब स्कैटरिंग ऑफ लाइट के द्वारा होती हैं? आकाश का नीला दिखाई देना स्कैटरिंग ऑफ लाइट है, मतलब प्रकाश का प्रकीर्णन है। समुद्र के जल का नीला दिखाई देना भी प्रकाश का प्रकीर्णन है। सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना भी प्रकाश का प्रकीर्णन है। तारों का टिमटिमाना अपवर्तन के कारण होता है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण नहीं। और ये चारों के चारों दृष्टि भ्रम है, चारों के चारों दृष्टि भ्रम है, ऐसा होता नहीं है लेकिन ऐसा दिखाई देता है। तो इसका आंसर हो जाएगा वन, टू और four, option number D. One two four option number D. प्रकृति में निम्नलिखित परिघटनाएं प्रकाश के प्रकीर्णन स्कैटरिंग ऑफ लाइट के द्वारा होती हैं। आकाश का नीला दिखाई देना, गहरे समुद्र में जल का नीला रंग, सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सूर्योदय का लाल दिखाई देना, सूर्य का लाल दिखाई देना। दृष्टि भ्रम है सबके सब। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, सत्रहवां प्रश्न है, निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा लेंस लगाते हैं? निकट दृष्टि दोष का मतलब है मायोपिया। मायोपिया, मायोपिया में निकट, मैंने ट्रिक बताई थी आपको, निकट अवतल दूर उत्तल, तो अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे इसको हटाने में। तो निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। अवतल लेंस लगाइए और दूर करिए इसको। क्वेश्चन नंबर एटीन है, मानव नेत्र में, मानव नेत्र के किस भाग में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, एग्जाम का फेवरेट, रेटिना पर बनता है, हिंदी में आ सकता है दृष्टि पटल। तो मानव नेत्र एक कैमरे की भांति व्यवहार करता है, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख की रेटिना या दृष्टि पटल पर बनता है।
देखिए, एक चीज़ ध्यान देना, किसी भी आप एग्जाम में बैठे हो, चाहे स्टेट पी सी एस का एग्जाम हो या यूपीएससी का, एसएससी, बैंक, रेलवे, किसी का भी, तो जितने भी साइंस के क्वेश्चन हैं उनका हिंदी माध्यम वालों के लिए बता रहा हूँ, अंग्रेजी वर्जन जरूर देख लेना, क्योंकि उसकी बहुत क्लिष्ट ट्रांसलेशन करते हैं ये लोग और उसी की वजह से बहुतों का प्रश्न गलत हो जाता है, क्योंकि उसका इंग्लिश वर्जन नहीं देखते। साइंस में हिंदी के साथ इंग्लिश को जरूर देखिए। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, तुर्कान ए चहलगानी का विनाश किसने किया? किसने समाप्त किया इसको? तो बलबन ने समाप्त किया था इसको। तुर्कान ए चहलगानी का विनाश किसने किया था? बलबन ने किया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कौन कृषक विद्रोह नहीं था? चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह एक कृषक विद्रोह था। मोपला भी मालाबार के मुस्लिम किसान ही थे। खेड़ा भी एक किसान आंदोलन ही था, सत्याग्रह था। लेकिन अहमदाबाद जो था ना, मजदूरों का था। अहमदाबाद मिल मालिकों की हड़ताल उन्नीस सौ अट्ठारह, याद आया कुछ? तो अहमदाबाद विद्रोह कृषक नहीं था, मजदूरों का आंदोलन था। तो बीस प्रश्न थे, इसमें सत्रह सत्रह लेके चलते हैं, सत्रह अठारह तक स्कोर अगर आपका हो रहा है तो ठीक ठाक चल रही है आपकी तैयारी। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए, दस एम सी क्यू, पचास एम सी क्यू, बीस एम सी क्यू, पच्चीस एम सी क्यू। अगर डिस्क्रिप्टिव पेपर है तो लिखने की प्रैक्टिस करते रहिए। एक लाइक कर देना, टेस्ट पसंद आता है तो।